हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत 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 ज़्यादा स्वागत है हमारे और आप सबके अपने परिवार पर। आशा है, उम्मीद है कि आप सब एकदम अच्छे होंगे। और आज हम आप सबके सामने हैं एक फिर से रेलवे की तरफ से आप सभी के लिए खुशखबरी, ठीक है, वैकेंसी को लेकर कम है, इसके लिए आप दुख भी ज़ाया जो है वो कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि रेलवे पिछले जितनी भी उसने वैकेंसीज निकाली है, चाहे वो एलपी हो चाहे वो टेक्नीशियंस हो बच्चा, जितना उन्होंने राज्यसभा और लोकसभा में बोला था कि हम इतनी वैकेंसीज खाली पड़ी हुई है, इतनी वैकेंसीज हम लेकर आएंगे, इतने पदों पर हमें अभी नियुक्तियां करनी है, आ, मुझे नहीं लगता कि उन पे वो खरा उतर रहा है, सबसे पहली बात। लेकिन आ, कल रात, मतलब ये दो तीन दिन पहले भी सर्कुलेट हुआ था, जिसको बाद में पीआईबी की तरफ से, ठीक है, आपका क्या कह दिया था कि भैया ये फेक नोटिस है, लेकिन उसके दो तीन दिनों के बाद बिल्कुल सेम वही नोटिस जो है वो अपनी ऑथेंटिसिटी लाते हुए आप सबके सामने हाजिर है। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी कि आरपीएफ की वैकेंसीज अब आप सबके हाथों में है। जय श्री राम, राधे राधे, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत भी है, ठीक है। आ, मैं बच्चा अजीत घर से, तो यहाँ पर आपका रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ये नोटिस है, I know आपको बिल्कुल क्लियर नहीं दिख रहा होगा, इसलिए मैं एक एक पॉइंट को आपको अलग से भी पूरी डिटेल्स हम इसकी यहाँ पर आज करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो आपका रेलवे, ठीक है, रेलवेज ने आरपीएफ की वैकेंसीज निकाली है दो कैटेगरी में, एक आपकी सब इंस्पेक्टर की और एक आपकी कांस्टेबल की, ठीक है बच्चा। एक आपकी सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है और एक आपकी कांस्टेबल की है। सबसे पहले तो कब से फॉर्म फिलिंग शुरू होगी वो देख लीजिए, लेकिन उससे पहले कितने पद आए हैं, तो कुल पद जो है वो आपके 4660 है, जिसमें से अगर मैं बात करूं एसआई के पदों की तो वो आपकी चार सौ बावन हो जाएंगे। आप सबको पता है कि इन सारी वैकेंसीज में 50% जो पोस्ट है, 50% जो आप, सॉरी 50 बोल दिया मैंने बच्चा, 15, ठीक है, 15% जो आपका रिजर्वेशन है, जो बुक है ऑलरेडी, वो विमेन्स के लिए है, ठीक है। 15 यानी कि आपका 15, वो आगे लिखा हुआ है, मैं आपको पढ़कर बता दूंगी। और इन चार सौ बावन से अलग बच्चा 4208 वैकेंसी आपकी कांस्टेबल के लिए है, टोटल 4660 हो गई है। अगर हम बात करें इस नोटिस के हिसाब से तो आपका एज, ठीक है, तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है, 25 तक पह-, पहले मैक्सिमम हुआ करती थी, कब से है जस्ट अभी बच्चा अजीत आपको बताएंगे, ठीक है।
Thank you so much Prem, thank you so much. अब देखो जो आपका एसआई वाली पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर वाली जो पोस्ट है, उसके लिए अब एज जो है एक तो आपकी एक सात दो हजार चौबीस यानी कि एक जुलाई 2024 से काउंट होगी। तीन साल का रिलैक्सेशन दे दिया है तो अब 20 से 28 एसआई में और 18 से 28 आपकी बच्चा कांस्टेबल वाली भर्ती में होगी। आपका जो मेडिकल इसमें मांगा जाएगा फुल डिटेल करेंगे, बस एक बार इसकी थोड़े पॉइंट्स देख लेते हैं नोटिस के। आपका जो मेडिकल मांगा जाएगा दोनों में आपका बी वन मांगा जाएगा, पे स्केल आपका इनिशियल पैंतीस हजार चार सौ एस आई का और इक्कीस हजार सात सौ आपका कांस्टेबल का। फॉर्म कब से शुरू हो रहे हैं जो आप सभी का कंसर्न है, तो आपकी फॉर्म फिलिंग शुरू हो जाएगी पंद्रह अप्रैल से। चौथा महीना अप्रैल होता है, पंद्रह अप्रैल से फॉर्म फिलिंग शुरू हो जाएगी और ये पंद्रह मार्च, सॉरी चौदह मार्च तक बच्चा आपकी चलेगी, ये चीज ध्यान रखना। एज मैंने आपको बता दिया कि एक जुलाई 2024 से काउंट होगी। उसके अलावा रिलैक्सेशन जो आपका बाकी मिलता तीन साल का तो सबको दिया है यूआर में भी, ठीक है। उसके बाद बच्चा ओबीसी तीन साल, आपका एस सी एस टी पांच साल, बाकी पीडब्ल्यू, मतलब हर तरह का आपका क्या हो जाएगा एज रिलैक्सेशन जो कोटा आपका होता है, ठीक है। पीएमटी आगे बात करेंगे, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट, और उसके अलावा बच्चा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की भी आगे हम बात करेंगे। वो ये है कि अगर आपको सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए जाना है तो आपको ग्रेजुएट होना जरूरी है, स्नातक होना जरूरी है। अगर आपको कांस्टेबल की पोस्ट के लिए आप फिल कर रहे हैं तो आप अगर टेंथ पास है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। एग्जैक्टली बच्चा ये पुलिस की ही पोस्ट है एक तरह से रेलवे में, है ना, जो कि रेलवे के मेंटेनेंस, रेलवे के लिए आपका उसकी रख रखा, मतलब हर चीज के लिए, उसकी सुरक्षा के लिए, ठीक है, रख रखाव नहीं बोलेंगे बट हाँ उसकी सुरक्षा के लिए काम करती है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, है ना। अब यहाँ पर बच्चा सिंपल आपको एडवाइस किया गया है कि एक candidate only refer only to the official website RRBs mention below details, ठीक है। आपकी ये ऑफिशियल वेबसाइट दी हुई है, जब इसका फुल डिटेल नोटिस आएगा, अभी तो इसमें काफी टाइम है, मतलब अप्रैल में फॉर्म आने हैं, तो इसका पूरा डिटेल्ड नोटिस भी आएगा कि कोई चेंज अगर हुआ है, बाय चांस EXAM PATTERN में हो गया, कुछ भी चेंज अगर होगा तो वो आपके पास नोटिस इसका जरूर, मतलब फुल नोटिस जब आएगा तब भी एक बार हम कवर करेंगे। एग्जामिनेशन बोर्ड आपका कैसा होगा, वो आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा। फीस वही आपकी बच्चा पाँच सौ रुपये है और आपका जो for candidate who belongs to S C S T ex serviceman female minorities उनके लिए ढाई सौ रुपये है, ठीक है।
अब एक बार आपको डिटेल में बता देते हैं, फिर से सुन लीजिए बच्चा। एप्लीकेशन फीस आपकी पाँच सौ रुपये है, किसके लिए? आपका जनरल और ओबीसी के लिए। उसके अलावा जो बाकी कैटेगरीज आपकी बच गई उनके लिए ढाई सौ रुपये है, ठीक है। सबसे पहले कुल पद कितने हैं? चार हजार छह सौ साठ है, ठीक है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आपकी एसआई की वैकेंसीज निकली है चार सौ बावन, जिनमें ऑलरेडी पंद्रह परसेंट जो है वो विमेन्स की आप रिजर्व्ड मानकर चलना, ये चीज ध्यान रखना। उसके लिए आपको क्या होना चाहिए? ग्रेजुएट होना चाहिए। और जो कांस्टेबल की वैकेंसीज निकली है उसके लिए केवल आपको टेंथ पास होना जरूरी है, ठीक है। यहां तक बच्चा देखो पचास क्वेश्चन आएंगे पूरे पूरे जीएस को मिला के, ठीक है, पूरे जीएस को मिला के आपके पचास क्वेश्चन जो है आएंगे। और इसका जीएस का syllabus बिल्कुल ऐसा होता है जैसा आपका एनटीपीसी और ग्रुप डी वगैरह का होता है, ठीक है, कोई ऐसा खास चेंज, ये एएलपी की तरह नहीं है कि बस साइंस ही साइंस पूछ लिया है आपसे। अगला सवाल, अगला देखिए आरपीएफ रिक्रूटमेंट का सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। तो चार, एक तरह से कहिए चार फेज हम इसको कह सकते हैं। आपका पहला ऑनलाइन टेस्ट होगा, ठीक है, जो आपको क्वालिफाई करना भी कंपलसरी है, मतलब मेरिट तो लगेगी लेकिन आपको एक मिनिमम क्वालिफिकेशन भैया इतने तक तो आपको आना ही आना है, है ना। उसके बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा और बच्चा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। इसके बारे में आगे बात करेंगे। इसके बारे में भैया क्या क्या रिक्रूटमेंट रनिंग में चाहिए होती है, लॉन्ग जंप में चाहिए होती है, हाई जंप में चाहिए होती है, है ना। उसके बाद आपका यहाँ पर candidate who clear the पीट पेट, आपका subject to physical measurement test ensure that they meet the prescribed physical standard, इसके बारे में बात करेंगे। क्या है ये ये इससे पहले बच्चा एक बार EXAM PATTERN देख लो जिसके बारे में आप बात कर रहे हो। देखो syllabus आपका मैथ में अर्थमेटिक आएगा, ठीक है। अब अर्थमेटिक का बच्चा ऐसा तो है नहीं कि आपको टॉपिक्स नहीं पता। जीएस में सब कुछ आएगा, ध्यान रखना पचास क्वेश्चन में सब रहेगा आपका, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी और आपका साइंस, करंट अफेयर, ठीक है, और स्टैटिक जीके। उसके अलावा रीजनिंग आपकी पूरी आएगी जितना आप विद पजल्स, इसमें पजल्स भी पूछी जाती है, ध्यान रखना। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ये भी ध्यान रखना, ओके। अब देखिए यहाँ पर बच्चा देखो इसमें लिखा हुआ है क्वालिफाई तो आपको करना भी है, उसके बाद तो आपको जो मेरिट के लिए मार्क्स लाने हो तो लाने ही है। सब इंस्पेक्टर के लिए आपका बयालीस, ठीक है, और एस सी एस टी के लिए छत्तीस नंबर। कांस्टेबल के लिए भी सेम वही, यूआर ओबीसी के लिए बयालीस और आपका एस सी एस टी के लिए थर्टी सिक्स, ध्यान रखना। जनरल अवेयरनेस यानी कि जीके आएगा, अर्थमेटिक आएगा और रीजनिंग आएगी। पचास क्वेश्चन जीके के होंगे, पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस क्वेश्चन आपके अर्थमेटिक और यहाँ पर रीजनिंग के होंगे। टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन होंगे और बच्चा नब्बे मिनट के लिए ये आपके दिए जाएंगे, ठीक है। नब्बे मिनट आपको मिलेगी, एक सौ बीस क्वेश्चन, एक सौ बीस मार्क्स और नेगेटिव मार्किंग जैसे रेलवे में होती है वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होगी।
ये क्लियर करने के बाद आप सबकी जो कट ऑफ लगेगी, उसके बाद जब आप पेट देने जाओगे तो आपके लिए बच्चा मेल और फीमेल का क्राइटेरिया बिल्कुल अलग होगा, ठीक है। 110% मिलेगा अंकित, इसमें तो इतनी सारी जीएस आनी है तो उसका तो बिल्कुल आपको बिल्कुल अच्छे से तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। हाँ अजीत, अगर बच्चा आपकी ग्रेजुएशन हो चुकी है तो बिल्कुल आप दोनों में करिए, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए कांस्टेबल मेल के लिए, ठीक है, कांस्टेबल वाली पोस्ट के लिए जो आपका पेट है उसमें बच्चा 1600 मीटर रन है, रनिंग करनी है आपको 5 मिनट 45 सेकंड में, सिर्फ मेल के लिए है 1600 मीटर कांस्टेबल वाली भर्ती में। 800 मीटर वही आपकी फीमेल के लिए हो जाएगी 3 मिनट 40 सेकंड के अंदर कांस्टेबल वाली पोस्ट के लिए। लॉन्ग जंप मैन मतलब मेल के लिए है 14 फीट और फीमेल के लिए है 9 फीट। हाई जंप मेल के लिए है 4 फीट, फीमेल के लिए है 3 फीट। किसमें? कांस्टेबल वाली वैकेंसी में। अगर हम बात करें सब इंस्पेक्टर वाली में, तो सब इंस्पेक्टर वाली में एसआई मेल कैंडिडेट के लिए वही 1600 मीटर की रनिंग 6 मिनट 30 सेकंड में, 800 मीटर की फीमेल के लिए है 4 मिनट में, ठीक है बच्चा। अब लॉन्ग जंप फीमेल के लिए 9 फीट है और एसआई मेल में 12 फीट है मेल के लिए। हाई जंप आपका 3 फीट है फीमेल के लिए और 3 फीट 9 इंच है आपका मेल कैंडिडेट के लिए। कौन सी पोस्ट में? सब इंस्पेक्टर की पोस्ट में, ओके। चलिए अब यहाँ पर आगे देखते हैं आगे क्या है, सॉरी यहाँ अब देखिए उसके बाद पी ईटी के बाद यानी एफिशिएंसी टेस्ट के बाद आप मेजरमेंट टेस्ट पर जाओगे, जहां पर आपकी हाइट बच्चा मेजरमेंट की जाएगी कि आप इतनी हाइट को छू पा रहे हैं तो आप इन हैं, भैया इससे कम है तो आप आउट हैं। अब देखिए पीएमटी के लिए आपका जो आरपीएफ फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है वो कैटेगरी यूआर यानी कि जनरल और ओबीसी के लिए हाइट जो मेल की होनी चाहिए 165 सेंटीमीटर, फीमेल की जो होनी चाहिए वो आपकी एक सौ सत्तावन, वही एससी एसटी के लिए 160 और आपकी फीमेल के लिए एक सौ बावन। अदर कुछ कैटेगरीज है जैसे आपका गढ़वाल्स हो गए, गोरखा हो गए, मराठास हो गए, डोंगराज हो गए, ठीक है, कुमायूज हो गए, इनके लिए जो आपकी हाइट है वो थोड़ी और मतलब थोड़ी सी कम 163 और 155 है, ठीक, ओके। अब देखिए चेस्ट के लिए फीमेल्स के लिए इसका कोई क्राइटेरिया नहीं होता है। मेल के लिए 80 ये बिना फुलाए है बच्चा, कहते हैं ना बिना फुलाए, और ये पिचासी आपके फुलाने के बाद। सेम वही एस सी एस टी के लिए 76.2 बिना फुलाए और 81.2 आपका फुलाने के बाद, और ये जो अदर कैटेगरीज है उसमें आपकी 80 और 85 हो जाएगी। अब आप मुझे बताइए आपको कोई भी डाउट है इसको लेकर? और syllabus देखो सेम वही बच्चा, अर्थमेटिक में सारे टॉपिक आपको करने हैं, ऐसा नहीं है कि हाँ भैया ये टॉपिक नहीं पूछा जाएगा। इसमें मैथ में अर्थमेटिक आता है, रीजनिंग सब कुछ करना है, सब कुछ इन द सेंस बच्चा कि ऐसा तो है नहीं कि आपको बैंकिंग की भी पजल सोल्व करनी है इतनी बड़ी बड़ी, नहीं, छोटी मोटी आपकी पजल आती है वो आपको करनी है। सिटिंग अरेंजमेंट टाइप की आपकी पजल्स आ जाती है कई बार।
स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आपके काफी पूछे, मतलब तर्क वितर्क वाले, कंक्लूजन वाले, ठीक है, असेसमेंट वाले, ये क्वेश्चंस, अजम्पशंस वाले, ये क्वेश्चंस आपके इसमें पूछे जाते हैं। इसके अलावा जीएस में देखिए, आप बिल्कुल ये नहीं कह सकते जीएस में पाँच दस टॉपिक ये लिख देते हैं, लेकिन बच्चा वो आता सब कुछ है। करंट अफेयर, स्टैटिक, साइंस, सब इसमें पचास क्वेश्चन में भर के देंगे, ठीक है। And very good evening. One sixty two बहुत है मैम बच्चा, आ, देखो हाँ ऑब्वियसली, लेकिन लड़कों के लिए आई डोंट थिंक 162 में कितना फिट होता होगा। मेरी 158 के अराउंड है और मैं पाँच छः हूँ बच्चा, 158 के समथिंग, मतलब इसी का ही। आ, चलो कोई अगर डाउट है तो आप एक बार पूछ सकते हो। एसआई के लिए आपको क्या होना है, ग्रेजुएट, कांस्टेबल के लिए ओनली टेंथ पास, ठीक है। अप्रैल में आपके 15 अप्रैल को इसकी एप्लीकेशन फॉर्म आएगी और 14 मई तक ये जो है आपके फिलिंग चलेगी। इसकी पूरी डिटेल आरपीएफ जो है अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर डालेगा, ठीक है, ओके। एंड आप सबकी क्लास विमेनिया पर आपकी सेवन पीएम पर होती है। अभी हमारा यूपी का बैच चल रहा है, इसका आपका जल्दी आने वाला है यूट्यूब पर, और pariksha path पे छह बजे एसएससी क्लासेस चलती है, ओके। चलिए आ, तो टेक केयर एवरीवन। ये था आरपीएफ की जो नई वैकेंसी आई है 4660 पदों के लिए, जिसमें आपके एसआई और कांस्टेबल दोनों के बते। कोई भी डाउट होगा आप ऑफलाइन कमेंट करके बता देना, आई विल रिप्लाई यू.